नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। mulayam singh yadav जिस तरीके से वेंटिलेटर पर है, सातवां दिन है और लगातार उनकी हेल्थ अपडेट हॉस्पिटल जारी कर रहा है। कल राजनाथ सिंह जो रक्षा मंत्री है, उन्होंने मुलाकात करी, उनकी नाजुक हालत जो है उस कंडीशन को जानने की कोशिश करी, डॉक्टरों के साथ बैठक करी। लेकिन आज जो सातवें दिन बड़ी खबर सामने आई है वो हैरान कर देने वाली है और आधी रात को किस तरीके से दर्द से तड़पते नजर आए mulayam singh yadav, इसको लेकर भी कई खुलासे अपनी खास रिपोर्ट में करेंगे। लेकिन आपको जानकारी दे दें कि लगातार हमारा चैनल इस mulayam singh yadav की नाजुक हालत पर नजरें बनाए आपको तमाम अपडेट दे रहा है। लेकिन इस बीच आज जो बड़ी अपडेट सामने वो आर्टिकल के जरिए बताते हैं, जिसमें कोई फेक खबर नहीं रहेगी। जो जानकारी अभी तक सामने आई, ये देखिए, डायलिसिस के बाद भी दिक्कत है। दो अक्टूबर तीन अक्टूबर की मध्य रात्रि को mulayam singh का डायलिसिस किया गया, बावजूद इसके किडनी में इन्फेक्शन बढ़ा है। डायलिसिस उस व्यक्ति का किया जाता है जिसकी किडनी सामान्य गति से काम नहीं कर रही हो, उनका रक्तचाप सामान्य नहीं हो रहा हो। यहाँ पर बता दें कि बाईस अगस्त से मेदांता, मेदांता अस्पताल में भर्ती mulayam singh का स्वास्थ्य दो अक्टूबर से खराब होने के बाद उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया। उनका इलाज कैंसर विशेषज्ञ डॉक्टर नितिन सूद की टीम कर रही थी। अब क्रिटिकल केयर यूनिट के हेड डॉक्टर यतीन मेहता को, अ, की टीम कर रही है, यानी कि क्रिटिकल कंडीशन में यहां पर सौंप दिया गया है। सांस लेने में परेशानी, स्वास्थ्य में खास सुधार नहीं। mulayam singh का इलाज कर रहे मेदांता के डॉक्टरों के अनुसार दो अक्टूबर को स्वास्थ्य में आई परेशानी के बाद से वे ICU में भर्ती है, लेकिन तमाम कोशिशों के बाद भी खास सुधार नहीं हो रहा है। डॉक्टरों के तमाम प्रयासों के बाद भी उनकी हालत अच्छी नहीं हो रही है। उन्हें, उन्हें लगातार सातवें दिन भी वेंटिलेटर सपोर्ट पर ICU में रखा गया है। सांस लेने में परेशानी बताई गई। ताजा जानकारी के मुताबिक ऑक्सीजन की कमी, अ, मात्रा में कमी होने के कहीं ना कहीं ICU लाया गया था। वे कई दिनों के बाद भी ठीक से सांस नहीं ले पा रहे हैं। ये डॉक्टरों के लिए एक परेशानी की बात बताई जा रही है। लगातार मेदांता हॉस्पिटल में mulayam singh yadav को देखने के लिए, नेताजी को देखने के लिए तांता लगा हुआ है यहाँ पर नेताओं का और उनके समर्थकों का। लेकिन अब मनाही कर दी गई है कि हॉस्पिटल में ना आए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि डॉक्टरों को अपना काम करने दिया जाए। akhilesh yadav मायूस है, डिंपल यादव मायूस है, अपर्णा यादव भी आज हॉस्पिटल आएंगी, ऐसी कई खबरें निकलकर सामने आई हैं। लेकिन अभी की सबसे बड़ी खबर है कि यहाँ पर आधी रात को भी यहाँ पर mulayam singh yadav, अ, की गंभीर बीमारी को लेकर तमाम बातें कही और जो सच है वो आप सभी तक पहुंचा दिया गया। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। बाकी नेताजी के अच्छे स्वास्थ्य के लिए हम सब भी कामना कर रहे हैं, आप भी लगातार दुआएं जारी रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।